टो आज दो आज इस नएप वीडियो में बात करने वाले तो आज ये वीडियों में आज मनें गराल पीया जैसे कि national affairs होगा international affairs हो गया culture हो गया सब कुछ हमने cover किया है आज थोड़ा specific जाते है आज हम national international affairs को थोड़ा ज्यादा और detail में देखेंगे 50 mcqs लेकर आयो इस वीडियो के अंदर और यह 50 mcqs में हम ज्यादा से आदा national international affairs को cover करने की ट्राइब करेंगे आगे में state wise जो भी उनका food है culture है उनकी फाइल लाओंगा उसके बाद हम sports वाले category में जाएंगे ऐसे धीरे-धीरे सारे category के almost 50-50 questions cover करने का ट्राइब करेंगे तो अगर आप चैनल पर नए हो अभी subscribe करो बेल आइकन दबाओ विकॉस कोई भी वीडियो अगर आपका मिस होगा तो आपके लिए ही गलत इसलिए जल्दी से follow कर दो subscribe कर दो और नीचे जो like वाला बटन है उसको click करके वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर देगे first question अगर आप वो नहीं कर पा रहे हो तो उसके लिए मैंने बताया था कि कुछ यूटूब चैनल से जिनकी में लिंक प्रोइड कर दूंगा उन्हें देख सकते हो तो अगर आपको अगर वीडियो देखने के आदात है पड़ाय वड़ाय आपसे नहीं होती उसके तुरू आप आपको माद में बहुत सारे इसुज क्रियेट हो चुके हैं काफी सारे फ्रॉड हो रहे हैं और इसके लिए एक नया एजनसी करना चाहती है वह एस्टेमिस कौन सी है तो वह एजनसी है डिजिटल इंडिया ट्रस्ट एजनसी जिसको हम बोलते हैं डिजिटा तो अगर ऐसा क सब्सक्राइब कुछ भी आ रहा है तो उसका आंसर आएगा डिजिटल नेक्स्ट है विच स्टेट रिसेंटली विटने सा कॉंट्रोवर्शल एंटी कन्वर्शन लॉग पास्ट तो एंटी कन्वर्शन लॉग मतलब क्या अगर आप एक धरम में हो तो आप अभी नहीं हो सक कोई भी कन्वर्शन नहीं कर सकते ऐसा लोग कहां पर पास हुआ कौन से स्टेट में तो मध्या प्रदेश में यह पास हो चुका है काफी कॉंट्रोवर्शल लॉग है काफी प्रोटेस्ट हो गए अभी हुए लेकिन यह पास हो चुका है नेक्स च्च्छ में इस देने पर लीथियum Iain cell production लीथिय allergy होता है तो जो भी आपके electric scooties होते हैं electric car हो गए वो सबमें अăcentingired information लगती है अपने remote के भीculiar cell ऊहें उसमें भी कई नखेब लीथयum Iain यूज होता है लेकिन बहुत कम quantity में तो स्कूोटी हो गया है इस सब चीज़ों के लिए अजकल बहुत चाहिए लीथियम आया हूं तो उसके लिए IOCL और पैनासॉनिक ने मिल कर गया एक जॉइन्ट वेंचर चालू किया और उस जॉइन्ट वेंचर का नाम क्या है तो जॉइन्ट वेंचर का नाम है पैनासॉनिक इंडिया एनर्जी इंडिया's GDP growth rate for the current fiscal year is projected to be around तो इस current year के लिए इंडिया का GDP growth rate कितना माना गया है तो 6% के हिसाब से हमने projection रखी है कि growth हो सकती है एज आप एप्रिल 2024 विच इंडियन कंपणी बीकेम दो मोस्ट वाल्यूबल कंपणी इन कंट्री तो ऐसी कौन सी कंपणी 2024 के हिसाब से आप सब को बता है अदानी काफी चर्चा में रहे है और इसलिए इसका राइट आंसर है अदानी ग्रीन एनर्जी 6th question के तरफ जाते है the government launched the skill India mission 4.0 with a focus on developing skills for traditional industry emerging technologies service sector all of the above तो skill India mission 4.0 जैसा skills India का है ना अलग से पूरी website है government के तरफ से जहां पे अलग-अलग skill सिखाई जाती है जिसके थुरू आपको job और employment मिल सके और इसमें अलग-अलग चरण हुए है जैसा skill India, skill India 2.0, 3.0 अब 4.0 के अंदर ये पूछ रहा है कि अपना कौन से सेक्टर के तरफ government का mission है तो emerging technologies के related government skills सिखाना चाते है विकॉस आपको पता है सबको पता है next जो दौर आ रहा है वो है artificial intelligence technologies का दौर इस दौर में skill India 4.0 के तहर emerging technologies को सिखाने पर government का ज्यादा जोर होने वाला है next what is the name of digital currency pilot project recently launched by the reserve bank of India तो ऐसा कौन सा project है digital currency के लिट है जो RBI ने launch गिया है तो हम सबने पते cryptocurrency आया था bitcoin आया था उसके उपर tax लगा दिया गया था फिर government ने बोला था RBI ने बोला था कि हम अब एक अपना खुद का digital currency लाने वाले याद है अगर आपने थोड़ा भी social media बे भी अगर आप active हो तो यह चारी चीज़े चर्चा में आई थी तो इस project को क्या नाम दिया गया था इसको नाम दिया था E rupee क्योंकि online currency लेके जाने व bias bias क्या होता है bias यानि की धरना है जो हम एक तरफ मानते हैं जो हमें लगता है कि सही है लेकिन हो सकता है वो सही ना हो लेकिन हम मानके चलते हैं उस चीजों को हमारे दिमाग में रेके आगे बढ़ते हैं कोई भी decision लेने के लिए उसको हम बोलते है biasness तो break the bias challenge यहां पर रखा गही है तो यह चीज तोड़ने के लिए इस बर break the bias जो था वो ठीम रखा गया था गवर्मेंट रिसेंट्ली अनॉंस्ट अ प्लान तो इंक्रीज द फॉरेस्ट कवर इन इंडिया तो वाट परसंटेज बाए 2030 तो समस्य आने लगती है क्लाइमेट चेंज हो जाता है इस लिए फॉरेस्ट को बढ़ाना बहुत जरूरी हो इसलिए गवर्मेंट ऑफ इंडिया ने 2030 तक क्या परसंटेज प्लाइन किया कि हम फॉरेस्ट को बढ़ाएंगे तो यहां पर आंसर है 25 परसंट फॉरेस्ट बढ़ाने का गवर्मेंट का प्लान है इस है डिया गया है इसे के जॉटिफाइए किया गया है और बदावगड नेशनल पार नेशनल पार और बदवगर नेशनल पार तो यहां पर राइट आसरे काना नेशनल पार काना नेशनल पार को CAZ याने की Conservation Assured Tiger Reserve का Certification दिया गया है नेम दे इंडियन साइंटिस्ट हो रिसेंट्ली रिसीव तो प्रेस्टीजियोस अलें टर्निंग अवर्ड प्रेस्टीजियोस अलें टर्निंग अवर्ड तो अभी है ने सतेंद्र बोस भी पहले के थे अभी जी बैनर जी और संजी वर्ड राइट आंशर संजी वर्ड दो आपको ध्यान रखना होगा सीवी रमन और सतेंद्र नाद बोस यह दिया है सब को पता ही है सत्यंत्र नाद बोस जो भी थोड़ा साइंस के बार में जानते उनको भी पता है कि बोस्ट थीयरी बनी गही थीमस थोड़े वास पोस्तले के बार में पढ़ा करो जाना करो खाली मीम्स मैं देख्ते रहो आपको जेमस टेलेस्कोप सकसेश्फुली एक सिस्टम रखा और वह जितना दूर तक जा सकते उतने दूर तक जाएगा और अलग-अलग प्लानेट्स अलग-अलग-चीजों और अच्छा फोटो यहां पे नासा वाले को भीजेगा ताकि हम को पता चले कि हमारे युनिवर्स में क्या-क्या चीज़े हैं क्या-क्या प्लानेट्स क्या-क्या एस्टरॉइड हे सारी चीजों के अपने को एक चीजों सकते तो यहां पर आंसर अ ब्लैक होल डिस्टन वह कैसी दिखती है थोड़ा बहुत हमें आइडिया सकता है कि वहां पर कैसे प्लानेट्स हो सकते हैं काफी इंपॉर्टन्स होते हैं लेकिर काफी डीटेल में हम नहीं जाएंगे फिलाल क्योंकि ज़रूरत नहीं हमें यहाँ पर वाट इस नेम आपकामीं जहाँ पर चार स्पेस्क्राफ्ट के जरीए चार लोगों को उपर पहुचाया जाएगा जहाँ परटीकुलर ऑबजेक्ट हो जिसमें चार ऐस्ट्रोनाट रहेंगे रहेंगे तो ऐसा बनाने की योजना की गई तो वो प्रेस्टीजियर जो मिशन है जो इस रो द्वारा रखा गया उसका नाम है गगन यान जो की हाली में स्टेज बाइस स्टेज होने वाला है जिसमें सबसे पहले रोबोट को भीजा जाएगा अगर वो सक्सेस हुआ फिर इंसानों को भीजा जाएगा तो किस कंट्री में 2024 का विंटर ओलम्पिक्स होने वाला है या हुआ है तो यहां पर अपने वास ऑप्शन है चाइना साउथ कोरिया इटली जापान तो अपने वास आंसर आता है इटली ओंगोइं वार बिट्विन रश्या उक्रेंट बिगन इन सबसे फेमस क्वेश्चन है क क्योंकि यह बेसिक चीज है तो पता होने चीए रश्या यूक्रेंट का यूद्च चाल लुए कि दो साल अल्मोस्ट होने आया है और यह यूद्च चलते ही जा रहा है तो इसकी शुरुवात कब हुई थी इसकी शुरुवात हुई थी फेब्रुवारी 2022 यानि कि यहां पे आपने पास option है जर्शेंटीस गोर्मान जो जयुठए डिवाई चंद्रच फोट्र सुख्षित इंडिय मिशन चांपेन क्शिप फोकस्ग फोर्मिसेंग थोई निकलते रहतेए प्रिंडिया मिशन पहला मशिन बहुत सभिपोपवल techniques एन द्लूपों मेरीन एलोक का मिशन है वोलिस्टिक बकडविलेस् यानिकी ओवर्ओल वेल्ठीड और फीज फोरा पूरा ध्यान रहे पूरा माब पूरा ध्यान रहे किसवे कि हैं अब कैसा क्थ और सकता कि बहुती अब लूप को भी और हो 웃ो बहूर सबताइब चीज़ें पर द्यान रखा जाएगा इंडिया इंडिया रांकिंग इंटरम्स ऑफ जीडिपी टू भी तो इंटरनाशनल मॉनिटरी फंड इनका काम में लोगों को पैसा देना जिस देश को जरूर तो उनको पैसा बाठते है रहात पैकेज देते हैं ऐसी सारी चीज़े होती पाकिस्टान कई बार मांगते रहता है पैसा आएमेस से जो भी कंट्री ऐसी है जो बार-बार डूब रही है जिनको पैसे खतम हो जाते वह आएमेस के पास जाता है इंडिया भी गई है लेकि इंडिया के बहुत अच्छे रेकॉर्ड से टाइम टू टाइम हमने पैसे चु पूरी दुनिया में तो आएमेस समझता है कि वह फोर्थ नमबर हो जाएगा आज हम फिफ्ट लार्जेस्ट एकॉनॉमी है बाई जीडीपी फिर हम आएमेस बोलता है कि फूर्थ लाजेस्ट हो जाएंगे और हमारे प्राइम मिनिस्टर में बोलाए कि थर्ड लाजेस्ट बना के रहेंगे देखते ही क्या होगा आगे जाके जब इलेक्षान आएगा पता चल जाएगा उसके बाद नाइंटीन्थ क्वेस्टन ने मर्जर ऑफ एजडीएफसी बैंक एंग विच हाउजिंग फाइनन्स कंपनी वास रिसेंटली अप्रूव तो फेंक का हाली में अर करते ही होपाहालच मेहीं बहुत फी तूफान मचा रखा था पुंसा साइकलों तक नाम था मंदू चानाम धा मंदू गैंड मनजू अनाम का कूस्ट शौेइनगल चालोया सिंगल युसे प्लास्टिक कर निकालने का निकालक दरनेंग्ड की अब होनीडिय कर चुक है है दो 2023 में 2024 में 2025 या 2020 तो 2025 का एक एम रखा गया है 2025 में सिंगल यूज प्लास्टिक प्रोड़क्स को गवर्मेंट प्लान कर रहा है कि बंद ही कर दे सर्कुलेशन ही बन करते बनेगा ही नहीं बिकेगा ही विच सोशल मीडा प्लाटफॉर्म रिसेंटली लॉंच फीचर अलाविं उजर्स तो एडिड़ी पोस्टेड कंटेंट तो ऐसा कौन सा सोशल मीडा प्लाटफॉर्म है जो आपको अपना पोस्ट किया और कंटेंट को से होता था यहां पे पूछा गया है रिसेंटली आपको क्वेशन बहुत ध्यान से पढ़ना है रिसेंटली ऐसा इसा प्लाटफॉर्म ने रिसेंटली फीचर अलाव किया है एडिट फीचर जहां पर हम पोस्ट करने के बाद भी उससे एडिट कर सकते हैं लोगों को मेंशन कर सकते हैं चीजे वापस एदिट कर सकते हैं, कैप्शन वापस लिख सकते, काफी कुछ, तब फ़र्स्ट एबर सक्षेस्पू डेमोंस्टरेशन अफ्न नुउक्लियर फिजन वस अचीवद बाइद साइंटिश्ट इन विछ कन्टरी, सबसे पहला nuclear fusion, nuclear fusion क्या होता है, nuclear fusion से जब atomic bomb, nuclear bomb बनाते हैं, तो उसमें nuclear fusion की प्रक्रिया, यूज की दाती है इसको डिटेल में यहाँ पे ना समझाते हैं, क्योंकि यह science का class नहीं है, आप उसके बारे में YouTube पे search कर सकता है, आप प्यारा animation के साथ पुरा वीडियो मिलेगा, कर आप interested हो इस समझने में, तो सबसे पहले कौन से देश में इसकी खोज की गई थी तो चाइना था, वो देश जिसने successfully nuclear fusion सबको करके बता दिया था कि देखो इस तरीए से होता है वो इस दे करेंट सेक्रेटरी कौन है? anterior guterase the fifth female prime minister of the Democratic Republic of Congo was recently elected and who is she? 5th prime minister of Democratic Republic of Congo Democratic Republic of Congo कहा है? Africa के अंदर, Africa में यहाँ पे 5th female prime minister बनी है, कौन है वो? तो वो है Dennis Nakeru Shise Kiri, अब यहाँ पे हो सकता है pronunciation का issue हुआ हो, कुछ अजगक्रदिक से भी प्रोनांस कर सकते हैं, लेकिन यह करता है, answer क्या है? Because MCQ type question है, अपने को right answer को खाली सिलेक करना, pronunciation पे ज्यादा focus नहीं करना है The government launched the new initiative named DAC, Defense Acquisition Council which aims to promote domestic defense manufacturing सिधा सिधा चीज़ है, DAC के अंदर क्या कर रहे है? हम domestic defense manufacturing को produce कर रहे है, क्या होता था पहले के जमाने हम सारे ही weapons बहार देश से लाके अपने पास रहते थे उसमें काफी पैसा हमको देना पड़ता था और कभी-कभी हो साता था कि delay होता था यानि अदर यूद की स्तिती हो जाए तो हमारे पास ज्यादा चीज़े होती नहीं थे हम दूसरे देश पर dependent होते थे और वो अगर हमें टाइम पर हमारे weapons नहीं देते थे तो कहीना कहीं issues हो जाते थे तो अब हम D.A.C के तयत चाहते हैं कि सारे weapons इंडिया में बने ताकि हमें किस देश पर निर्भरना रहना पड़े हमारा पैसा देश में ही रहे और इससे काफी फायदे हो सकते हम एक्सपोड भी करना शुरू क असे सबसे पहले और अपने घर पे बैटे थे और फिर इसके थूरू यहां पर कॉन्फरेंस हुई थी ऐसा कॉन सा स्टेट रहा तो स्टेट है करना टका गुशन प्राइज प्राइज फार विच एग्रिकल्चर प्रडट्ट वाइज परसेंटेज तो मिनिममं सपोड प्र प्राइज मिल जाए और वह उस प्राइज पर गवर्मेंट को बेज दें गवर्मेंट फिल से आगे बेजता है राशन की दुकानों में वगयरा डिस्ट्रिबूट करवाता है तो उसको बहुते हैं इसको दिया गया था सबसे ज्यादा परसेंटेज दिया है पल्सिस को प् संथे तो यह सारी चीज़े वह प्लाइन कर रहें इसलिए उनको ज्यादा बेरेफिट दिया गया है वन अब लाग्जेस आई पीओ इन ट्वेटी ट्वेंटी फॉर वास बाइविच इंडियन कंपनी कौन सी कंपनी का सबसे बड़ा निकला था 2024 में तो वह था इलेक्ट्र ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर वास तो यहां पे 2024 में वर्ल्ड वाइल लाइफ दे का थीम क्या रखा गया था पॉरेस्ट एंड लाइवली हुट सस्टेनिंग पीपल और प्लानेट कैसे हम प्लानेट को सारे ही जो भी यूवन बींग और अनिमल सब साथ में सस्टेनिबली कैसे आगे बढ़ सकते यह थी वाइल लाइफ डैकी को मैं इंडिया रिसेंटली साइड कीगाली अमेंड मेंड मेंड क्वेज आउट यविक हाम्फिल ग्रिनाउड गैस तो हमने किगाली amendment किया गया है, sign किया है और उसमें हम कौनसी greenhouse gas को निकालना चाते है, धीरे-धीरे बंद करना चाते है तो हो है hydrofluorocarbons HFC, अब यह hydrofluorocarbons क्या होते हैं तो हमारे refrigerators में यह use होते हैं हमारे refrigerators और काफी सारे ऐसे appliances हैं जिसमें यह use होता है तो हमने यह amendment sign कर लिया है और हम धीरे-धीरे phased manner में यह जो particular gas है, इसका चलन कम करने वाले हैं दूसरे technologies का इस्तमाल करके फर्स्ट एवर image of the black hole was captured by which telescope in 2019 तो black hole का photo पहली बार 2019 में कौनसी telescope से देखा गया था तो event horizon telescope है, उसमें से black hole को बहुत ही clearly देखा गया था और वो फोटो थी वो बहुत ही viral हुई थी, social media पर हर जागा आपनों देखने आप अगर आज भी टाइप करते हो भी कि black hole photo तो जो latest photo आएगा वो event horizon के through ही देखा गया है फर्स्ट एवर image of black hole वाला माने question हो चुका है, which country successfully launched its first ever reusable spacecraft in 2024 reusable spacecraft यानि कि क्या जो जाता है mission करके आता है वहाँ पर land होता है और फिर से वहाँ से उड़िके आपस अर्थ पर आ जाता है स्पेसेक्स में की गई थी स्पेसेक्स का तो स्टार्शिप था जो Elon Musk की कंपनी उन्होंने फॉर्स टाइम एक्सपर्मेंट किया सक्सेस्फूल रहा और पहला reusable spacecraft की शुरुवात कर दी Linked Israël और पैलेस्टीन प्राइमरेली सेंटर स्टेराउंड फ्राइमल के एक दिस्प्यूट्यूटि तो जो आब हचाली में और एक वर चला रही है जो है किस एरिया में प्यरी शेल रही है क्ति आर एसा है इसकम है और था यह एरिया के रिलेटेड ही यह पूरा वार चालू है यहां पर कोई और भी आये देखो वैस्ट बैंक यह सारे एरिया पैलेस्टीन के यह लेकिन में जो एरिया है वह है गाजा स्ट्रिप कि यह पॉसका में रिजन क्या था कि कही बार क्या अखता है सब्चिंशेंट ने युफ्यूपे लेते हैं कुछ प्सक्रिण कि को सब्सक्रिब यह अश्क्रिद कर सकते हैं करंट एड्युकेशन सिस्टम हमें अलाव नहीं करता लेकिन ने पिक अंदर यह चीज अलाव हुँ आपने देख सकते हैं holistic development with multidisciplinary approach multidisciplinary यानि कि मेरे को जो सब्जेक्स पसंद है मैं अपने हिसाब से जैसे आपने खाना खाने जाते हैं बूफे लगा रहता है बूफे में जो पसंद है हम अपने हिसाब से अपने लेट में भरते हैं उसी तरह पड़ाय में भी आपको जो सब्जेक्स पसंद है आप अलग अलग स्ट्रीम से उसे ले करके अपना एक कोर्स डिजाइन कर सकते हैं यह एनिपी का मेन अपरोच विच स्टेट रिसेंटली विटनेस्ट मेजर पॉलिटिकल कॉंट्रोवर्सी इंक्लोडिंग अलिगेशन सब करप्शन कॉंसे स्टेट में अभी एक मेजर पॉलिटिकल कॉंट्रोवर्सी चल रही जहां पर बोला जाता है कि करप्शन हो रहा है तो उसका अंसर है उत्तर प्रदेश गुद्जन सर्विस टैक्स कांसिल रिसेंटली और फाइनल अंसर रहेगा एसेंशल फूड आइटमस एसेंशल फूड आइटमस पर टैक्स कां करने की बाचित की लिए रिजो बैंक ओफ इंडिया राइसेंटली हाइक रेपो रेट बाइट बाइव परसेंट को बढ़ाया गया है तो 0.5 परसेंट से रेपो रेट को इंक अगेंट्स विच प्रॉमिनेंट परसनालिटी अब मीटू मुमेंट क्या होता है मीटू मुमेंट के अंदर आपको जिसकिसी ने भी परेशन किया तो उसके लिए हर जगा जिस जिस लोगों को ऐसा लगा था कि मेरे साथ भी यह चीज हुआ है तो लोगों ने हैस्टेग मी किया है परेशान किया है यह सारी चीजे की है तो सब अपनी एक्स्पिरेंसी शेर कर रहेते हैं यूजिंग हैस्टाग मीटू इंडिया इस सिगनेट्री टू विच इंटरनेशनल कंवेंशन और राइट्स ऑफ परसन विट डिसेबिलिटी तो ऐसे कौनसे इंटरनेशनल कं का इंडिया को सिगनेट्री रखा है सिगनेट्र यानि इनके सांट के बगए चीजे आगे नहीं बढ़ेगी यह चेंज उती रहती है कंट्री वाइस फिलाग इंडिया के पास है कौन से संस्थाय ऐसी जो डिसेबिलिटी के साथ डील करती है कंवेंशन और राइट्स ऑफ इंडिया बनी है विच सोचल मीड़ा प्लैट्फों में जहां पर प्लिटिकल एड़टैजिंग लगा दी गई है तो हमारा आंसर है यहां पर फेस्बूक फेस्बूक पे आप फिलाल कोई बी कि एलेक्षन के रिड़टैड पॉलिटिकल रिड़टैड एक कैमपें वगेरा नहीं चला सकते कोई आइड्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे अगर्ट अपने सामने है नहीं लेकिन वर्चुली वर्चुली पूरी एक दुनिया बनाना वर्चुली गेम आपने देखा र को निकला था यहां पर आप पर पहिंत और आपको सारी चीजे उसके जरीए दिखती है आप पूरा एक कंप्यूटर सिस्टम पूरी की पूरी चीज सामने अपने देख सकते हो विजिंग विजन प्रो तो यह क्या है यह एक्जांपल है मेटावर्स का वर्चुल रियालिट आप घर पर ही बैठाव इसी चीज़ को हमें डिस्क्राइब करते हैं एज मेटावर्स गवर्मेंट लांच निव इनिसियाटिव नेम खेलो इंडिया विद फूकस और प्रमोटिंग खेलो इंडिया क्या गया खेलो इंडिया ग्रास्ट्रूट लेवल पे स्पूर्स को इंडिया विच स्टेट एसेंबली रिसेंटली पास्ट बिल रिजर्विंग अ सर्टन परसेंटेज ऑफ सीट्स फॉर वुमन इन लोकल बॉड़ी इलेक्शन कौनसी ऐसी स्टेट एसेंबली जिसने अभी बिल पास किया है जहां पर मैला को कुछ सीट रिजर्व की गई है तो यहां पर हमारा ऑप्षन है तेलांगाला तेलांगाला स्टेट के अंदर लोकल बॉड़ी में कूबन के लिए रिजर्वेशन की गई है इंडिया रिसेंटली साइड़ फ्री ट्रेड अग्रिमेंट विच कंट्री तो बूस्ट बाइलेक्टर ट्रेड कौनसे कंट्री के जो सामान भी करा है वही भाव में हमारे देश में भी जाए तो हमने हाली में कैनडा के साथ फ्री ट्रेड अग्रिमेंट साइन किया है औस्ट्राय यूए-उके के साथ हम अल्ड़ेडी कर चुके है कैनडा के साथ हमारे कुछ समयंथ बीच में अब याच्छे नहीं रहे थ लांच ऑफाइजी नेटवर्क से किस पर्टिकुलर टेक्नलोजी में और फाइदा हो सकता है अपने ब्लॉक्चेंग है आयोटी है आयोटी और आयोटी इंटलीजन्स में बहुत फ़रक है आयोटी क्या होता है तो रीमोट से उसका आप अपरती जो सिगनल्स दे रहें कि रहे हैं क्यां पॉन में आगे अर democr उप्लाष्टर होता है he यह क्या है sensors ऐसे काफी sensors होते हैं अलग अलग इंडस्ट्री में जिसे गाडियों में हो गया automobile industry पूरी है इस होल में हो गया sports में use की जाते है sensor देखने के लिए कि क्या angle पर batsman खड़ा है तो उसे dismissal ज्यादा हो रहा है क्या angle पर balling करनी चीए जिससे सामने वाला ज्यादा आउट हो रहा है क्या angle पर shorts उठाने चीए जिसे 6 जाने के chances बढ़ जाते हैं यह सारी चीजा sensor से ट्रैक होती है और यह सब टेक्नोलोजिस आयोटी के होई थी अब ब्रिक्स क्या हो समझो ब्रिक्स यानि की ब्राजिल रशिया इंडिया चाइना और सौथ आफ्रिका यह पांच देश मिलके summit organize करते हैं जैसे की नेटो की summit होती है जी 20 होती है वैसे ही ब्रिक्स है ब्रिक्स के अंदर यह पांच देश मिलके global ties के बारे में discuss करते हैं तो इनका 2024 में क्या थीम था थीम था थीम था global economic recovery post pandemic आपने देखा कोविड के टाइम में सारे markets crash कर गए थे सब कुछ बंद हो गया था सारे businesses खतम हो गये थे तो सब देश को एक नुकसान हुआ है उस नुकसान से कैसे उबरना है कैसे हम चीजों को आगे लेके जा सकते है कैसे यह पांच देश मिलके आपस में दूसरे की मदद कर सकते है यह थीम रखी गई थी 2024 मे जिए तो पूला जाता था इन फैरो की टूम बना जाती तो अन को दफण कर दिया जाता था उसके पिरामिड बनाए जाती जो आर्केलोजिकल सर्वे हुआ एजिप्ट के अंदर यानिकी खोषबिन हुई तब एक नया फैरो मिला और उस फैरो का नाम क्या था था तो क्या přुष् Payoh is yet to be identified अब तब उसका पता नहीं चला है कि आदार का नाम क्या żyक्स्त corn यहाद पास सबूत है और वो उस लोकेशन पर नहीं है लेकिन यह जो हमें मिला है उस पर हमें जानकार ही नहीं लास्ट कुएसटन रीकर का इंटनाशनल औलम्पिक कमिटी रिसेंट्ली वोटेट तो इंक्लूड विच न्यू स्पूर्ट इन 2028 समर ओलम्पिक्स पहला अप्शन अपना सर्फिंग ब्रेकडास्किंग और क्रिकेट तो दोज़ार अट्थाइस में किस स्पूर्ट को रखने की बात की जा रही है ब्रेकडासिंग ऐसा स्पूर्ट है जिसके बारे में बात की जा रही है हो सकता है क्रिकेट भी इंक्लूड हो जाए क्योंकि यह जो होने वाला है यह यूसे में होने वाला है लास एंचलेस के अंदर 2028 समर ओलम्पिक्स होने वाले है जोजार्ट चौबिस में पैरिस में हो रहे है तो उसमें क्रिकेट की बात किये जा रही है यह जो T20 वोल्ड का भी होने वाला है इसके बात शायद इसको बात्चित की जाएगी कि क्रिकेट को इंक्लूड करे या ना करे लेकिन ब्रेक डांसिंग को मिल चुका है अपर्वल और वो as the sport 2020 Olympics में अपने को देखने को मिलेगा तो यहां होते हैं हमारे 50 General Knowledge and Awareness के question खतम जिसमें आपने इंटरनेशनल अफेर्स को थोड़ा टच कर लिया है और इसी में थोड़ा sports का भी context ने ले लिया है लेकिन sports का अलग से PDF आने वाले lectures में आएगा तो आपको चैनल को subscribe कर कर रखना है description में आपको दी है टेलेग्राम लिंग टेलेग्राम लिंग को क्लिक करो वहां पे lectures खतम होनी के तूरंट बाद आपको PDF मिल जाते हैं जिसके तुरूँ आप अपने पास उस PDF को रखके चीजों को प्रैक्टिस कर सकते हों देखो जेके के अंदर बहुत सारी ची question हो आएगा तो आपको ऐसा कुछ याद आएगा कि हाँ यह पड़ा हुआ था इसका यह आंसर होगा इसलिए बार-बार रीड गरने के लिए PDF होना जरूरी और यह PDF आपको मिलेगा description में लिंक गिवाने जाईए जनली से जॉइन किजे हमारा टेलेग्राम चैनल वहां पे आ सक्षी है टूरी कि के कि इե पींशित हो टूरी किवाँ पर शोजग पांपके ट्रूरी जगे किवाक टूरी कि कैनल पूरी जब रहत दूरी इसे जी कर्ट मुड़ीड बार बहत हुए जडरolen